नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel RK vacancies में आपका स्वागत है। RK vacancies YouTube channel पर हम सरकारी नौकरी की नोटिफिकेशन लाते रहते हैं, लेटेस्ट नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी आपको समय रहते हुए नोटिफिकेशन मिल जाए। तो उसी कर उसी लाइन में हम एक अप्रेंटिस की ट्रेनिंग लेकर आए हैं, जो कि जो क्लोज डेट है वो सात जनवरी 2024 को इसकी क्लोजिंग डेट है। वो ये है SJVN Limited company में एक अप्रेंटिस की पोस्ट आई है, ट्रेनिंग आई है, जो कि एक जॉइंट वेंचर है government of India and Himachal Pradesh का, government government of Himachal Pradesh की जॉइंट वेंचर है। ठीक है, ये वेबसाइट है, आप वेबसाइट भी चेकआउट कर सकते हो। ये नोटिफिकेशन निकला है, नोटिफिकेशन फॉर अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग। इस ट्रेनिंग में आपको पैसे भी मिलेंगे, ठीक है। और ये ट्रेनिंग जो है ये आपको डिसिप्लिनरीज दे रखी है, नंबर ऑफ सीट्स दे रखी है, क्वालिफिकेशंस दे रखी है। मैं आपको एक एक करके बताता हूँ। पहले हम वन से लेके नाइन तक पोस्ट देखेंगे, उनकी नंबर ऑफ सीट्स देखेंगे, फिर उसकी क्वालिफिकेशन देखेंगे। मैकेनिकल में चालीस पोस्ट हैं, इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन में तीन, इलेक्ट्रिकल में फोर्टी फाइव, फिफ्टी फाइव सिविल में, आर्किटेक्चर में टू, इंस्ट्रूमेंटेशन में टू, एनवायरमेंटल पोल्यूशन कंट्रोल में एक, दो अप्लाइड जियोलॉजी में एक, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में पाँच पोस्ट हैं। वहीं full time bachelor degree in engineering technology in relevant branch, तो आपको बैचलर डिग्री होनी चाहिए इंजीनियरिंग में फ्रॉम इंस्टीट्यूशन ये, ठीक है, ओके ओके। और नेक्स्ट है ह्यूमन रिसोर्स में टेन पोस्ट है, उसकी क्वालिफिकेशन है graduate with two year full time MBA from institution university, okay MBA होना चाहिए आपका दो साल का graduation. Okay, finance and account की टेन पोस्ट है, ग्रेजुएटेड तो यही सेम क्वालिफिकेशन दो साल का आपका एमबीए होना चाहिए, ठीक है। अब बात करते हैं Technician की। ये जो पोस्ट थी वो Graduate Apprentice की पोस्ट थी और इनकी सैलरी भी अलग अलग होती है। Graduate Apprentice की अलग होती है, वहीं Technician Appre Technician Apprentice की अलग होती है। मैकेनिकल में चौबीस पोस्ट है, इलेक्ट्रिकल में चालीस, सिविल में तीस, एक आर्किटेक्चर में और पाँच पोस्ट है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में। Full time diploma in engineering technology in relevant branch, भाई जो आपका डिप्लोमा होनी चाहिए, फुल टाइम डिप्लोमा होनी चाहिए इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी में, ठीक है। आगे Technician ITI apprentices में है, इलेक्ट्रीशियन में सौ पोस्ट है, पाँच पोस्ट है, office secretaryship, stenography, office assistant, office management में पाँच पोस्ट है, दस पोस्ट हैं, फैब्रिकेटर, फीटर, वेल्डर दस पोस्ट हैं, मैकेनिकल में इलेक्ट्रॉनिक जर्नल और मैकेनिकल में पाँच पोस्ट है, पाँच पोस्ट है, information communication technology, IT, computer assembly maintenance में पाँच पोस्ट हैं। ये क्वालिफिकेशन आई आई I T I होना चाहिए आपका, I T I pass from any requirement, I T I pass होना चाहिए आपका, ठीक है। अब बात करते हैं एज age limit क्या है आपकी। मिनिमम अट्ठारह एज होनी चाहिए और मैक्सिमम तीस साल का आपका एज होना चाहिए। पाँच साल की छूट मिलेगी S C S T candidate को, तीन साल की ओ बी सी को, नॉन क्रीमी लेयर वालों को तीन साल की छूट मिलेगी, दस साल की छूट मिलेगी पी डब्ल्यू डी वाले कैंडिडेट को। अब आपको सैलरी कितनी मिलेगी? Graduate Apprentice को दस हज़ार पर मंथ मिलेगी, Diploma अप्रेंटिस को आठ हज़ार पर मंथ मिलेगी, I T I apprentices को सात हज़ार पर मंथ मिलेगी। ट्रेनिंग है एक साल की, एक साल बारह महीने आपको सैलरी मिलेगी, ठीक है। आगे ओके, अगर इस प्रोजेक्ट से कोई अफेक्ट हुआ है तो आपको वो सर्टिफिकेट वहाँ पर दिखाना होगा, ठीक है। तो पच्चीस परसेंट उसके लिए रिजर्व की गई है। आगे और हु आपको डोमिसाइल दिखाना पड़ेगा, हिमाचल प्रदेश का आपको डोमिसाइल दिखाना होगा, ठीक है। ओके, यहाँ पे कैसे सिलेक्शन होगा, क्राइटेरिया क्या है, यहाँ पे देखा गया Graduate Apprentice के लिए ट्वेंटी परसेंट टू टेंथ, बीस परसेंट होगा आपका टेंथ का, बीस परसेंट होगा ट्वेल्थ का डिप्लोमा का, और साठ परसेंट होगा आपका इंजीनियरिंग का। तो इस तरीके से आपके सौ मार्क्स मिलेंगे। वहीं डिप्लोमा टेक्नीशियन के तीस परसेंट दस टेंथ का होगा, seven seventy percent diploma in engineering का होगा। आईटीआई टेक्नीशियन में तीस तीस प्रतिशत दसवीं के मार्कशीट लिए जाएंगे और टेंथ के मार्कशीट लिए मार्क्स लिए जाएंगे। वहीं सत्तर प्रतिशत आपके आईटीआई के मार्क्स लिए जाएंगे, ठीक है। और चीज़ें आप पढ़ लीजिएगा। How to apply, कैसे अप्लाई कर सकते हो आप, इस वेबसाइट पे जाके अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। फ़ीस लगेगी आपकी सौ रुपये जनरल कैटेगरी के लिए, और वहीं S C S T P W D के लिए कोई फीस नहीं लगेगी।
जो इम्पोर्टेंट डेट्स है अट्ठारह बारह दो हज़ार तेईस यानी कि अट्ठारह दिसंबर दो हज़ार तेईस को ये वैकेंसी स्टार्ट हो गई है। सात जनवरी 2024 तक ये वैकेंसी चलेगी, तो सात जनवरी 2024 तक आप ये फॉर्म भर दीजिएगा। तो सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। Thank you for watching this video. और अप्लाई करें और ट्रेनिंग का ये जो सैलरी है आप ज़रूर इसमें सिलेक्ट हों और ट्रेनिंग का लुत्फ़ उठाएं। तो thank you for watching this video. और कमेंट करें कि सर आपको, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस पीडीएफ का लिंक भी दे दूंगा, आप वहां से भी आप इसको पढ़ सकते हो। और सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं, अभी भी कुछ रह गया हो तो आप कमेंट कर दें और मैं उसका रिप्लाई दे दूँगा। Thank you.